अस्वालेकुम फ्रेंड्स क्या हल चाने आपके आई होप कि आप सब हैरियसे होंगे हम लोग भी अला का शुकर है कि बिल्कुल ठीक ठाक हैं वेलकम बैक टू आर चैनल क्या हो रहा है इस टाइम पर मैं तो भी खाना बनाने लगी हूँ आज माशाले से यहां पर शबरात का होती जैसे के पाकिसान में सेलब्रेट होती है पाकिसान में जायरे बहुत रोनिक लगी होगी बजारों में वो जो हैं पूरे बन रहे होंगे पूरियां और इस तरह की चीजें बहुत उपसुरत गहमा गहमी होती है पाकिसान के बजारों में शबरात पे मैं भी जब पाकि के अज़ोघंगे लेकं विश्ट के मेरे हैं इसकत कוחष़ कर दाति होंगे यही तह्वार है बनके होंगी माशाला से अफ्तारी सेहरी बहुत खूबसूरत दिन जो है वो उनका आगास होने वाला है तो फ्रेंड्स आप बता दें कि आप लोग कैसे शबरात सेलुग्रेट करते हैं तो क्या आपकी अम्मी या भाईया कोई भी आपकी शबरात लेकी आया है मुझे कमेंट इस बॉक्स में जरूर बताना है कि आपकी शबरात आई है तो क्या आई है तो फ्रेंड्स में बनाने लगी हूं शबरात के लिए खीर बनाने लगी हूं और चिकन का सालन बनाने लगी हूं मेरे बेटे को चिकन का सालन बहुत पसंद है वो कह रहा था कि मामा कोई चिकन का स बाइदत करेंगे। तो आखरत में निजात पाएंगे तो फ्रेंड्स आपने क्या करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है जो कि ने लोग आए हैं और पुराने लोगों का मैं बहुत शुक्रिया करती हूं कि उन्हों ने इतनी खुबसूरती से मेरा साथ दिया अभी तक साथ दे रहे हैं मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं और मेरी वीडियोस को पूरा वाच करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का तो चलने शुरू करते हैं खाना बनाना और आपके साथ शेयर करती हैं मैं अपनी रेसिपी बिसमिल्यारमान रहीम तो गाइस मैं यहां पर कीर को बिनाना शुरू कर दिया है यह मैंने पैन के अंदर एक लिटर दूद को डाल दिया है जैसे ही दूद में बाल आ जाएगा तो मैं इसके अंदर एक पूरा पैकेट मिक्स कीर कर डाल दूँगी अचा यह इतनी सी कीर हमारी फैमली के लिए बहुत है क्योंकि हमारी फैमली में कोई भी मिठायत है शोक से नहीं खाता है तो यह बच जाती है बलके और मुझे पीछे लगए इसको खतम करना पड़ता है तो यह कीर हमारी फैमली के लिए more than enough है अब यह खीर गाड़ी होना शुरू हो गई है 20 मिनट तक 20 से 22 मिनट लगते हैं इसको पकाने में तो यह खीर गाड़ी हो गए जैसे ही इसको पर बबल आना शुरू हो जाएं तो आप समझें कि खीर बन गई है अब इसको मैं क्या करूँगी कि डिश आउट कर लूँगी यह देखें यह वही मटी के बतन है जो के मैंने रियाद से लाए थे और देखें कितने जबरस यह लग रहा है और इसके अंदर खीर डालने की वज़ए से खीर का टेस्ट में डबल हो गया था तो अब इसको मैं बारी कटे हुए बदाम के साथ गानिश कर लूँगी इसके अंदर भी कापी ज़्यदा ड्राइफ रूट्स होते हैं तो ज़रूरत नहीं होती इसके अंदर डालने की हैं अब मैं चिकन क्राही बनाने लगी हूँ पैन में तेल को डाल रही हूँ इतना तेल डालेंगे कि बहुत अच्छी तरह से चिकन फ्राय हो जाए क्योंकि चिकन को हमने पहले फ्राय करना है और फिर उसके बाद हमने फर्दर प्रासेस करना है ये चिकन को मैंने डाल दिया है आपने जब चिकन को डालना है तो उसके अंदर फोरण से चमच नहीं चलाना है थोड़ा सा उसको सेट होने देना है जैसे ही आपको लगे कि चिकन हलका फ्राय हो गया है तो आपने फिर हलकी हातों से इसके अंदर चमच चलाना है अगर हम इसके अंदर चमच फोरण से चलाना शुरू कर देंगे तो चिकन क्या है अपने पानी को लूज कर देगा और बिलकुल उसका टेक्स्चर ऐसा हो जाएगा जैसे उबला हुआ है अभी हलका सा फ्राइ हो गया था तो मैंने इसको थोड़ा सेट करने के लिए इसके अंदर चमच को छिलाया है बहुत हलके हाथ से अब इसको मैं इस तरह से छोड़ दूँगी अब फिर इसमें थोड़ा सा मैंने उसको चिकन को ताकि उपर नीचे से अच्छी तरह से फ्राइ हो जाए तो मिक्स कर रही हूँ जैसे ही ये वाल ओयल जो है ये जो क्लावडी सा हो गया है ये जैसे ही ट्रांस्पेरेंट हो जाएगा तो आप समझें कि आपका चिकन बहुत अच्छी तरह से फ्राइ हो गया है अब ये देख लेए चिकन बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया है अब हमारा चिकन बहुत अच्छी तरह से फ्राइ हो गया है और काफी हद तक कुक भी हो गया है अब जो एक्स्ट्रा ओयल था वो मैंने निकाल लिया है और इसके अंदर वन टेबल स्पून मैंने डाल दिया है जिंजर गारलिक पेस्ट को अब ये डालने के बाद हम लोग अच्छी तरह से इसको भूनेंगे ताकि अद्रक और लिसन की जो स्मेल होती है वो बिलकुल हो जाए और वो बिलकुल फ्राय हो जाए अब इसके अंदर मैं क्या करूंगी इसको अच्छी तरह से भूनने के बाद इसके अंदर मैं डाल दूंगी दो बड़े टमाटर यह मैंने पेस्ट बना लिया था आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं क्योंकि वो काट के भी डालेंगे तो इसके अंदर डिजॉल्व हो जाएंगे लेकिन मुझे जल्दी थी इसलिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया था अब टिमाटर डालने के बाद अच्छी तरह से हम भूनेंगे ताकि टिमाटर भी अच्छी तरह से पक जाए और जो है चिकन भी बहुत अच्छी तरह से मजीद गल जाए अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है कुराही मसाला ये हॉममेड है इसकी रेशिपी मैं जल्द ही डा सकते हैं यह وन ty axispon मैंने रेड चिली पाउडर ढ़ला है आदा चमच मैंने नमक को ढला है थोड़ी सी हलदी 의 होटर टीसè अब इसके अ मिन कोरीअंडर पाउड़र डाला है one tea spoon, half tea spoon काली मिर्षे डाली है , और half tea spoon ही इसमें मैंने zero powder डाला है अब powder अब आफ़्णी अजारे डालने के बाद हम अच्छी तरह से chicken को भूनेंगे मसाले को बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे इतना कि अच्छी तरह से पक जाए और अपने oil को lose कर दे ये देख लें oil जो है बाहर आ गया है अब हम इसके अंदर डालेंगे दही को बहुत अच्छी तरह से आपने बूहना है बिल्कुल भी कच्छा पन नहीं रहना चाहिए अब इसके अंदर मैंने धाई सो ग्राम डाल दिया है दही को ये ब्लेंडड दही है आपने क्या करना है कि जब दही डालना है तो उसको अच्छी तरह से फैंट लेना है ताकि फुटकिया ना बने सालन के अंदर उसकी अब दही डालने के बाद भी हम लोग चिकन को भूनेंगे ये भूनाई के वज़ा से सारा टेस्ट इसके अंदर आता है अब चिकन ने दही ने अपना पानी जो है वो लूस कर दिया है अब इसके उपर मैं धकन लगा दूँगी पाकिसाह में शवरात है तो आप सब को मेरे तरह से बहुत बहुत शवरात मुबारिक हो अपनी दूआउ में ज़रूर यादर कियेगा अब इदर हुजैफा, रोशनी और इमरान बैटके खतम पढ़ रहे हैं शवरात का अब भी अपनी कराही को चेक कर लेते हैं ये देखें दही ने पानी लूस किया था और ओल उपर आ गया है तो इसका मतलब है कि हमारी चिकन कराही जो है वो बिल्कुल रेडी है अब एक दफा हम इसको अची तरह से मिक्स कर देंगे देखे कितनी जबर्दस बन गई है आप चाहें तो इसको मजीद हुश कर सकते हैं कि मैंने इसको इतना यहां पर ही पकाना छोड़ दिया था क्योंकि मुझे इतनी ग्रेवी चाहिए थी अब इसके अंदर मैंने कोरियंडर लीफ्स डाल दिये हैं ग्रीन फ्रेश चिली नहीं थी मेरे पास तो मैंने ड्राइ की हुई थी वही मैंने इसके अंदर डाल दी हैं मैंने धन्या पुदिना ग्रीन चिली यह ड्राइ करके रखी होती हैं जरूरत के टाइम पर इस तरह से यह काम आ जाती हैं यह लेमन स्लाइस भी डाल दी हैं अब हम इसको करेंगे डिश आउट बहुत मज़दार कराही बनी थी देख लें कितनी अच्छी लुकाई है इसकी और यह हमारी कीर भी अब यहां भी मैं रायते को बना रही हूँ इसके अंदर भी मैंने यह चटनी जो है फ्रीज की होती है बना के यह खुदी थोड़ी दे बाद इसमें डिजॉल्व हो जाएगी यह जल्दी जल्दी वाला सैलेड भी मैंने बना लिया है अब यह आलू छोले की चाट की मैंने यहां पे बनाई हुई थी इसके अंदर भी मैं देही को मिक्स कर लूँगी देही और इमली की चटनी डालके मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है यह देखें यह ग्रीन चटनी है जो उसको मैं छुरी के साथ काट के डाल रही है ताकि अच्छी तरह से जल्दी से मिक्स हो जाए और अंदर इमली की चटनी डाली है ये रायते के अंदर भी देख लें कि सबस चटनी मिक्स हो गई है अब इसको मैं ये ट्रे में निकाल लूँगी आज हम लोगों ने खाना बाहर खाना है तो ये उसी की तियारी कर रही हैं पार्क में जाएंगे हम लोग फ्रेंड्स हम आगे हैं पार्क में और अभी हम लोग खाना खाने लगे हैं दिनर कर रहे हैं हम लोग यहां पर बड़ी थंडी हम आज चल रही है ऐसा लग रही है जह सदियां वापिस आगी हैं और सुमाय को हम लोगों ने जैकेट पिना दिया तो आज यह आप भी हमारे साथ खाना खाएं हुजैफा कैसा सालंग बना है इतना तेस्ती ऐसा लग रहा है कि वो शीप काटा गया शीप काटा गया चिकन हुजैफा के लिए शीप बन गया इतनी सदी के बाबजूद बच्चे घर नहीं जाना चाह रही है जी यह हुजैफा और मान साथ पुटबॉल खेल रहे हैं लोग आये हुएं लेकिन लोग ना सदी की वज़ा से वापस जा रहे हैं क्योंके बहुत ठंडी हवा चल रही है और जब ठंडी हवा चलती हो तो ऐसे लगते जैसे हर्डियों में गुजगी है तो बस हम लोग तो घर जाएंगे अब बच्चे ना जाना चाहें लेकिन बच्चों की सेथ के लिए हमें तो जाना पड़ेगा घर क्योंकि बिमार होगे तो और मसीबत पड़ जाएगी मोसम कैसा इम्रान बहुत थंडा है कि अन्त ठंडर है दूद्गा जान था जाएगी जा लॉप आतनी लुग ऑपस के रखी जहुः पीहां होगे अरता है चाहीं दिए है कि दिए नपीजे पीएगे टाहीं है आप सभी है डाले लुटर है। आप मेरे का çृवल से का झेले है चले सेगे ज़े ले चाहे दो ना चाहे गर जाके पीते हैं खागे चाहे ज़े खागे जो एक बागे ज़ेख़ा अश्या श्याज़ यह जो बागे अच्छा जैज जो फ्रेंट्स आप खाना हम लोगे खाली है लेकिन हवा बहुत जादा तेज है ऐसे लग रहे हैं जैसे फ्रीज हो जाएंगे सुमायोगे मैंने जैकेट तो पेना दी थी लेकिन फिर भी बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है ऐसे लग रहे हैं जैसे सर्दियां दुबारा से वापस आ गी है तो अभी हम लोग घर जाएंगे मैं चाय वगएरा बना के लेकिया थी लेकिन अब वो घर जाके ही पिएंगे क्योंकि पार्क में एक मिनट भी रुकाने जा रहा है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना है अपना और अपने प्यारों का हयार रखिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला हाफेज